देख भई ये फाइनल स्टाटरजी होगी तेरे ओक्टोबर महने के लिए और जो टर्म एग्जामिनेशन इस महने आने वाली है मिड में मतलब कि students आप अगर यहाँ पे खड़े हो मतलब कि आप अगर लालाज और लालीज हो और आप चाहते हो कि 95% हम किस प्रकार से term examination में score करें at the same way boards examination में किस प्रकार से प्राप्त करें और जो भी कठी नईया है उसको पार करते हुए हम एक average students ना बनते एक topper students के श्रेनी में आए तो students ये वीडियो आप के लिए है पूरा की पूरा वीडियो end तक देखना है क्योंकि students मुझे बस आपके ध्यान से सुन भई मुझे बस तेरे चार घंटे चाहिए एक दिन के अगर तु चार घंटे देने के लिए तयार है तयार हो रही है तो भई तेरे से पूरा की पूरा चीज़े कंप्लीट हो जाएगा देखो students कोई भी hypothetical बाते नहीं करूँगा इसके बाद एक एक सेकेंड एक एक मिनिट आप सभी के लिए बहुत जादा important होने वाला है हर एक सब्जेक मतलब SST सब्जेक हो language हो science हो maths हो हर एक सब्जेक को कहा पे कहा पे करना है किस दिन करना है कौन से दिन कितना study करना है कितने chapters Nichators complete करने है कितने घंटे में complete करना है हर एक चीज detail में बताओंगा उससे पहले students आप सभी को एक मंत्र दे रहा हो है अगर आपको टर्म examination में ओर आने वाले examination आच्छे mark गिराने तो ये मंत्र आपको हमेशा धियान में रखना है अगर आपको भरोसा होगा मतलब मेरे पर भरोसा हो या फिर किसी और पर भरोसा हो अगर मेरे पर भरोसा होगा और मेरे plan को आपने अगर execute किया तो ही जाके हमको result प्राप्त होगा यह नहीं students की बस video देखके चले जाओगे तो इससे कुछ नहीं होने वाले आप बस मेरे को एक views दे दोगे मेरे को पैसा मिल जाएगा मेरा बार खतम हो जाएगा वैसा नहीं आपको अगर भहिया पर भरोसा है तो इस प्लैन को लिखे रखो नोटबुक में लिखो मोबाल को बाजू में रख दो मोबाल को इदर उदर हिलाओ मद मोबाल को बाजू में रख दो एक pen ले एक पेपर ले और जो जो चीज़े भई मैं बता रहा हूँ वो चीज़े एक्जीक्यूट करना है आज के आज मुझे बिल्कुल भी आप पे भरोसा नहीं है इसलिए मैं सभी से चाहता हूँ सभी से हाथ जोड़ के विननती करता हूँ नीचे खुद को चैलेंज दो कि हाँ हम चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं कमेंट्स में मुझे सभी जन फटा फट से एक्जीक्यूट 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 बोलके से important होगा प्लीज अच्छे से समझना इदर उदर की बिल्कुल भी बाते नहीं होने वाली है सबसे पहले अगर October के महने की बात करें students तो हम सभी को पता है कि आपका first term examination आ रहा है तो उसको बिल्कुल भी मैं छेड़ शाड नहीं करूंगा ध्यान से सुनना सबसे पहले science जो subject है science subject को आपको हर Monday और Thursday Monday से लेके तो Thursday तक कहा से कहा तक Monday Tuesday Wednesday Thursday चार दिन आपको science करना है मैंने जैसे बोला students आपके मुझे 4 घंटे चाहिए 4 घंटे का self study मुझे चाहिए जो की morning night और afternoon का session मुझे चाहिए सबसे पहले students morning से लेके मतलब Monday से Thursday Monday से Thursday क्या करना है आपको 2 घंटा आपको science करना है अभी सबसे पहली चीज़ first term के जितने भी chapters है मतलब suppose most of the students को 5 chapters है तो 5 में से at least 4 chapters आपके perfect होने चाहिए मतलब पहला chapter दूसरा chapter तीसरा चोथा पाचवा तो इन 5 में से भी अगर science 1 की बात करूँ तो heat chapter अगर आपका नहीं हुआ या फिर effects of electric current नहीं हुआ है तो बाकी के chapters आपके perfect होने चाहिए प्लस आपको students जैसे ही term examination खतम हो जाएगी उसके बाद आपको और 2 extra chapters आपको करने है मतलब 5 या मतलब 4 chapters 4 plus 2 chapters मतलब science 1 के इस महने में आपको 6 chapters complete करने है अभी देखो कैसे complete करना है वो भी बताओंगा डरो मत सबसे पहली चीज़ students मैंने जैसा यहाँ पर दिया है कि at least 6 chapters आपके perfect होने चाहिए science 1 के 6 chapters और science 2 के 6 chapters अगर 6-6 chapters नहीं होते तो भाई एक काम करते हम एक target कम करते थे 5 chapters इदर के 5 chapters उदर के अभी देखो students बहुत सारे students का क्या होगा science 1 के science 1 के at least 3 chapters तो भी perfect होंगे भाई अभी तक अगर perfect नहीं होगा तो भाई लाला तेरे को नीन से जागने की ज़रूरत है और science 2 की भी अगर मैं बात करो तो 3 chapters लगभग लगभग होंगे मतलब 6 chapters हमारे perfect है हमको बस 4 chapters perfect करने है तो देखो उसको पहले क्या करोगे students हमारे जो concepts होते है वो concepts अच्छे से समझ के लिए concepts समझने के बाद students exercise question पे जाना और exercise होने के बाद previous year question पे जाना अगर आपने इतना भी complete कर दिया तो आपके chapters complete हो जाएंगे अभी आप बुलो कि भी यह आपने तो 4 घंटा मांगा था 2 घंटे का ही आपने बताया है अरे नमूनों आगे देखो maths को भी क्या करना है students आपको Monday से Thursday करना है maths अभी देखो यह morning में करोगे आप ठीक है एक तो morning में करो नहीं तो afternoon में करो अगर morning में नीन नहीं खुलती तो भी afternoon में कर ले लेकिन 2 घंटा कुछ भी करके तेरे को science को देना है मतलब देना है हर दिन Monday से लेके तो Thursday तक कमेंट्स में लिखेंगे और वीडियो को पूरा एंड तक देख क्योंकि language और sst की strategy दे रहा हूँ फिर अगर मैं maths की बात करूँ तो Monday से लेके Thursday वो भी 2 घंटे आपको देना है क्योंकि 2 घंटे आपने Monday से Thursday science को देना है तो 2 घंटे आपको maths को देना है तो आपको plus 1 chapter करना है मतलब इस महने में October के महने में आपको 4-4 chapters maths 1 के 4, maths 2 के 4 अभी देखो कैसे हर दिन students 2 exercise करना है और उसको revision करना है daily हर दिन 2-2 exercise मतलब देखो अगर मैं maths 1 की बात करूँ तो 15-16 exercise होंगे maths 2 की भी अगर मैं बात करूँ तो 15-16 पकड़ के चलो तो 30 exercises पकड़ के चल हमारे पास हर हफते में हम 4-4 दिन देरे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday 4-4 दिन देरे हर 4-4 दिन में 2-2 exercise कर रहा है तो 8 exercise एक हफते में हो रही है तो 4 हफते में लगभग लगभग तेरे 24 exercises हो जाने चाहिए perfection के साथ क्योंकि 2 घंटे में अगर तो 1-1 sum भी अगर 2-2 बार भी करेगा तो 2 exercise तेरी हलवा बोलके हो जाना चाहिए ठीक है फिर उसके बाद languages कप करोगे languages जो होगा students वो perfectly आपको Saturdays और Sundays को ही languages देने है हर दिन उसको भी 2 घंटा देने बाकी के 2 घंटे क्या करना है मैं बताऊंगा Saturday को या फिर Sunday को आप students 3 घंटा भी दे सकते हैं जिसमें grammar करना है writing skill करना है और learning करना है learning में क्या क्या आएगा स्थूल वाचन आएगा appreciation आएगा पूरक पठन आएगा वगिरा वगिरा ठीक है तो Saturdays and Sundays will be totally dedicated to the languages रही बास स्थी की तो स्थी के लिए Thursdays, Saturday और Sunday रखा है ठीक है चार घंटे मांगे थे Saturday और संडे को दो घंटे हमारे किदर जा रहे, दो घंटे हमारे language को जा रहे और दो घंटे हमारे किसके लिए जाएगे social studies मतलब अपने स्थी के लिए history, geography और political science उसमें students सबसे पहले maps करोगे और learning करोगे और first time के जितने भी chapter होंगे उनमें एक chapter आपको extra करके रखना है दो घंटे करने है आपको daily के मतलब कि students देखो दिन में से simple सी बात है ठीक है अगर मैं conclusion पे आऊ तो भई simple सी बात है ध्यान से समझना कि भई हमको क्या करना है students हमको क्या करना है कुछ भी करके दिन में से 4 घंटे निकालने है 4 घंटे निकालने के बाद मंडे से लेके Thursday तक हमको 2-2 घंटा science की learning करनी है at least हमारे 5 chapters तो भी ये महने में complete हो जाने चाहिए उधर के 5 और इधर के 5 सुबह करो दूफेर को करो कोई घंटा फरक नहीं पड़ेगा कभी भी करो 2 घंटे करो फिर मैज भी मंडे से लेके Thursday तक पूरे करना है 4 दिन continue आपको हर दिन रात को करना है फर्स्ट रम के chapters के साथ एक chapter extra आपको करना है दो-दो exercise हर दिन करो revision के साथ extra एक chapter मारो मखन मार के languages जो होंगे वो totally totally based होंगे Saturday और Sundays के लिए हर दिन 2-2 घंटा आपको करना है जिसमें सबसे पहले grammar से शुरुआत करोगे writing skill से शुरुआत करोगे और learning से करोगे अगर आपको writing skill और grammar के वीडियो चाहिए तो link में description में दे दूँगा after that social studies के अगर हम बात करें तो social studies में हम Friday, Saturday, Sundays देंगे पूरे के पूरे टेडिकेट 2 घंटे हम देंगे जिसमें 2 घंटे में हम सबसे पहले maps कर लेंगे geography के और फिर learning dedicated learning पे जाहिए जिसमें हम first term के भी हमारे chapters complete होंगे एक extra chapter मतलब first term में अगर 5 chapter होंगे तो plus 1 extra chapter करेंगे हम तो मतलब हमारे history और geography के 6-6 chapters complete हो जाने चाहिए so I hope students आपको सभी चीज़े एकदम detail में मैंने समझा दिये और comments में लिखना है yes भईया execute कर रहे yes भईया execute कर रहे फटा फट से chats में लिखना है और channel पर नहोंगे तो channel को जरूर subscribe करना है students I hope यह October का जो भी strategy में ने दिया है first term के साथ साथ आप जरूर इसको accomplish करोगे मिलते है students अगले वीडियो में तब तक मचाते रो फोरते रो और हाँ important questions की series आने वाली है कल से मिलते हैं तब तक peace out आने दिना आने है आने है सलने है सलने है